Hi, welcome to Anni fashion. हमारी नई वीडियो सीधे पहले आप तक पहुंचे, इसके लिए हमें सब्सक्राइब करना होगा। ये चैनल हमारा बिल्कुल फ्री है, इसका कोई चार्ज नहीं है। आज हम आपको बेल्ट वाले ब्लाउज़ की कटिंग दिखाएंगे। ब्लाउज़ की कटिंग कैसे होती है और बेल्ट की कटिंग कैसे की जाती है, इसको हमने बड़े अच्छे तरीके से आपको दिखाने की कोशिश की है। आपको ये ज़रूर पसंद।
ये हमारा अस्तर है। अब हम blouse cutting करेंगे। ये हमारा ब्लाउज़ का कपड़ा है, इसमें हम अस्तर लगाएंगे। अब हम अस्तर की किस तरीके से बिछाएंगे ये दिखाते हैं। सबसे पहले हमने इस अस्तर को पूरा इस तरीके से खोल लिया। ये हमने अस्तर पूरा खोल करके और दोनों किनारे इस तरीके से मिला लेंगे बराबर। ये हमने बराबर कर लिया है और अपनी तरफ सेंटर बनाते हुए ये हमारा सेंटर है, ये वन साइड है हमारा सेंटर। और फिर उसके बाद ये निशान लगा लेंगे नीचे स्ट्रेट करने के लिए कपड़ा। और फिर उसके बाद हम ये हम नीचे डेढ़ इंच फोल्ड के लिए निशान लगाएंगे। इस तरीके से ये निशान लगा लेंगे। फिर उसके बाद इस तरफ भी डेढ़ इंच निशान लगा करके ये दोनों निशान मिला लेंगे। इस तरीके से स्केल से स्ट्रेट कर लेंगे निशान। फिर उसके बाद हम लंबाई रखेंगे। लंबाई हमारी पंद्रह है तो साढ़े पंद्रह इंच पे हम निशान लगा लेंगे। ये हमने निशान लगा लिया है साढ़े पंद्रह इंच पे। और फिर उसके बाद आर्मोल का निशान हम लगाएंगे साढ़े पाँच इंच। ये हमने साढ़े पाँच इंच पे लगा लिया है। ये दोनों निशान हैं हमारे चे, चेस्ट और तीरे का। और नीचे हमने लंबाई का निशान लगाया है। अब हम सबसे पहले स्टे, स्ट्रेट कर लेंगे चेस्ट के निशान को। और फिर उसके बाद ये तीरे का निशान है, ये तीरे का निशान। फिर उसके बाद तीरे का निशान लगाएंगे हम साढ़े छः पे इस तरीके से, क्योंकि ये स्लीवलेस ब्लाउज़ है। इस तरीके से ये दोनों निशान मिला लेंगे। ये हमने निशान मिला लिया है दोनों तीरे का। और फिर उसके बाद साढ़े उनतालीस इंच हमारी चेस्ट है। और फिर उसके बाद ढाई इंच इसमें मिला लेंगे, ढाई इंच मिला करके उसका आधा कर लेंगे। इक्कीस इंच आया है और इक्कीस का आधा साढ़े दस, ये हमारा चेस्ट का निशान है। इस तरीके से निशान लगा लेंगे। और फिर उसके बाद नीचे नीचे भी कमर की तरफ साढ़े दस पे निशान लगा लेंगे। और फिर उसके बाद इस तरीके से दोनों निशान को स्ट्रेट कर लेंगे। और ये हम दो इंच छोड़ करके निशान लगाएंगे। ये मार्जिन है हमारा पूरा नीचे तक। और ये हमने आर्मोल का शेप देंगे इस तरीके से। और एक इंच बैक पल्ले के लिए ये हमने बढ़ा करके निशान लगाया है। और इस तरीके से शेप दे देंगे आर्मोल की। ये बैक पल्ले का निशान है, ये हमारा बैक पल्ले का है, ये फ्रंट पल्ले का निशान है। और फिर उसके बाद हम प्लेट का निशान लगाएंगे। प्लेट हमारी दस इंच है तो ग्यारह इंच पे हम निशान लगा लेंगे तीरे से नीचे लंबाई की तरफ मिलाते हुए। और फिर उसके बाद यहाँ से स्ट्रेट करेंगे, साढ़े तीन इंच पे निशान लगाएंगे इस तरीके से। और नीचे नीचे भी साढ़े तीन इंच, ये प्लेट का निशान हो गया है। दोनों निशान को मिला लेंगे। ये हमने स्ट्रेट कर लिए प्लेट का निशान, ये नीचे हमने स्ट्रेट कर लिए निशान लगाया है। और ये हमारा डेढ़ इंच फोल्ड के लिए है नीचे कमर की तरफ। और ये हमारा तीरा तीरा है। और ये हमारा चेस्ट का निशान है। ये यहाँ से हमने चेस्ट नापी है यहाँ तक। और फिर उसके बाद चेस्ट से नीचे कमर तक हमने निशान लगाया है। और ये दो इंच हमने मार्जिन छोड़ा छोड़ करके निशान लगाया है। ये हमारा क्रॉस लाइन आर्मोल की है। और ये आर्मोल फ्रंट पल्ले का है, ये निशान जो लगाया हमने। और ये एक इंच हमने बैक पल्ले का निशान लगाया है छोड़ करके। ये हमारा बैक पल्ले का निशान है।
ये हमने प्लेट का निशान लगाया है तीरे से नीचे, और फिर उसके बाद नीचे हमने प्लेट का निशान लगाया। ये चौड़ाई हमारी साढ़े तीन इंच है। अब हम कटिंग करेंगे सबसे पहले तीरे से, और इस तरीके से ये हमने बैक पल्ले पे प्लेट का निशान और ये सेंटर का निशान लगा लिया। ये हमारी बैक पल्ले की कटिंग हो गई। अब हम फ्रंट पल्ले की किस तरीके से करेंगे, ये हमारा बैक पल्ला है और इसको सबसे पहले हम इसको हटा लेंगे। फिर उसके बाद ये हमारा जो कपड़ा बचा हुआ है ये खुली साइड है, अपनी तरफ पलट लेंगे इस तरीके से, बराबर कर लेंगे। ये दोनों हमारा खुली साइड है। और फिर उसके बाद बैक पल्ले को इसके ऊपर रखेंगे, आधा इंच अपनी तरफ से छोड़ते हुए इस तरीके से बराबर कर लेंगे। ये हमने बराबर कर लिया है। ये हमने आधा इंच फ्रंट पल्ले का कपड़ा छोड़ते हुए बैक पल्ला बिछाया है। अब हम निशान लगाएंगे सबसे पहले आर्मोल का। ये हमने फ्रंट पल्ले का निशान लगाया था आर्मोल का, और इस तरीके से हम बराबर मिलाते हुए निशान लगा लेंगे। इस तरीके से मिलाते हुए निशान लगा लेंगे फ्रंट पल्ले पे और पूरा अस्तर के बराबर। और फिर उसके बाद हम लंबाई का निशान लगाएंगे। लंबाई हमारी पंद्रह है तो साढ़े पंद्रह इंच पे इस तरीके से निशान लगा लेंगे फ्रंट पल्ले पे। और फिर उसके बाद डेढ़ इंच हम नीचे फोल्ड के लिए निशान लगा लेंगे। ये हमने डेढ़ इंच निशान लगा लिया है। अब हम स्ट्रेट करेंगे सीधा इस निशान से, इस तरीके से स्केल रख करके दोनों निशान बराबर, और फिर उसके बाद ऊपर तीरे के हिसाब से बराबर निशान लगा लेंगे। अब हम सबसे पहले प्लेट का निशान लगाएंगे। प्लेट हमारी दस इंच है, साढ़े दस है, तो ग्यारह इंच पे हम निशान लगा लेंगे इस तरीके से तीरे से नीचे की तरफ।
और फिर उसके बाद तीन इंच हमने ये गले की चौड़ाई रखी है। इस तरीके से हमने गले की चौड़ाई रख दी। फिर उसके बाद तिरछा करके आठ इंच इस तरीके से हम गले का निशान लगा लेंगे गले की चौड़ाई से। और ये हमने गले की चौड़ाई रखी है और नीचे भी हम पौने तीन इंच, ये तीन इंच हमने चौड़ाई रख ली गले की और दोनों मिला लेंगे इस तरीके से निशान मिला करके। शेप देंगे गले की हम राउंड में इस तरीके से। ये हमने शेप दे दी है राउंड में। और फिर उसके बाद ये हमारा प्लेट का निशान है, तो हम इस इस तरीके से इसको स्केल को रख करके स्ट्रेट कर लेंगे। और फिर इसके बाद चार इंच पे हम प्लेट की चौड़ाई रखेंगे। बैक पल्ले में हमने साढ़े तीन रखा था और इसमें फ्रंट पल्ले में हम चार इंच रखेंगे चौड़ाई प्लेट की। और फिर उसके बाद ये चार इंच की जो हमने प्लेट का निशान लगाया है, सवा दो हमने ये इस तरफ और सवा दो ये हमने सवा दो इंच निशान लगा लिया। और ये अब हम सवा दो इधर निशान लगा लेंगे अपनी तरफ। और फिर उसके बाद चार इंच नीचे कमर की तरफ लगा लेंगे निशान। और इस निशान से ऊपर की प्लेट के निशान से मिला लेंगे जो हमने चार इंच लगाई थी। इस तरीके से स्ट्रेट कर लेंगे। इस तरीके से हम तिरछे में निशान लगा लेंगे। और फिर उसके बाद तिरछे में ये दूसरी प्लेट भी, तीसरी प्लेट पे भी हमने निशान लगा लिया है। अब हम आर्मोल का इस तरीके से निशान लगाएंगे आर्मोल के सेंटर से। ये हमने प्लेट का निशान लगा लिया है। और ये हमने आधा इंच कंधे पे नीचे की तरफ करके निशान लगाया है। अब हम तीरे से यहाँ तक हम बेल्ट का निशान लगाएंगे। ये हमारा बेल्ट वाला है ब्लाउज़, तेरह इंच हमारी बेल्ट है, तो साढ़े तेरह इंच पे हम निशान लगाएंगे।
लंबाई से। इस तरीके से हमने ये निशान लगा लिया है साढ़े तेरह इंच पे। और फिर उसके बाद इस साइड से हमने शेप दे देनी है प्ले BELT की। इस तरीके से हमने BELT की शेप दे दी है, ये हल्की तिरछे में मिलाते हुए पूरा कमर तक। ये हमने यहाँ से लंबाई का निशान लगाया था, तीरे से लंबाई का निशान, और नीचे डेढ़ इंच हमने ये फोल्ड के लिए छोड़ा है। और फिर उसके बाद ये हमने प्लेट का निशान लगाया था, स्ट्रेट करी थी हमने ये लाइन। और फिर उसके बाद हमने स्ट्रेट करने के बाद गले की चौड़ाई रखी थी तीन इंच और गले की लंबाई हमने रखी थी आठ इंच, क्रॉस करके हल्का सा तिरछा। और फिर उसके बाद हमने ये शेप दे दी हमने राउंड। और ये हमने चार इंच बीच सेंटर की प्लेट पे हमने चार इंच का निशान लगाया था। और फिर उसके बाद सेंटर के बाद ये सवा दो इधर हमने निशान लगाया और सवा दो इधर की प्लेट पे। और फिर उसके बाद ये नीचे की तरफ प्लेट का निशान लगाया था हमने, ये स्ट्रेट कर दिया था। ये बीच सेंटर की प्लेट है। और ये साइड वाली हमने जो प्लेट प्लेट का निशान लगाया था, ये हमने इस तरीके से तिरछे में कमर की तरफ निशान लगाया है। और ये सामने की तरफ की प्लेट है, ये ये भी हमने तिरछी प्लेट का निशान लगाया है। और ये हमारी आर्मोल की प्लेट है, जो हमने आर्मोल का सेंटर लेकर के निशान लगाया है। और ये हमारा आर्मोल है। ये हमने ऊपर आधा इंच कंधा और इधर से हमने BELT का निशान लगाया था, लंबाई का निशान लगाया था। और फिर उसके बाद इस तरीके से हल्की तिरछी करके ये हमारी BELT की चौड़ाई है, ये पूरी BELT की चौड़ाई है हमारी। अब हम गले की सबसे पहले कटिंग करेंगे गले की तरफ से, इस तरीके से पूरा और फिर उसके बाद ये हमने BELT की कटिंग करी है। ये हमारा फ्रंट पल्ला प्लेट का निशान लगा लेंगे कैंची से इस तरीके से, ताकि दूसरी तरफ आराम से निशान आ जाए। और ये हमने कट लगाए हैं प्लेट के इस तरीके से, चार हमने ये कट लगा लिए। और फिर उसके बाद ये हमारी BELT है। अब हम इसको पलट लेंगे इस तरीके से। ये हमने पलट लिया है। और फिर उसके बाद हम निशान लगाएंगे प्लेट का। ये हमारी प्लेट है, तो ये हमारा इधर निशान आ गया है प्लेट का। ये हमारी साइड की प्लेट है, ये सेंटर की है और ये कमर की तरफ। अब हम निशान लगाएंगे सबसे पहले सेंटर की प्लेट पे इस तरीके से, और ये कट से हम इस तरीके से निशान लगा लेंगे और कमर की तरफ से इस तरीके से निशान लगा लेंगे। और ये हमारी आर्मोल की प्लेट है। ये हमने चारों प्लेटों का निशान लगा लिया है। अब हम इसको इस तरीके से पलट लेंगे। अब हम कपड़ा बिछाएंगे। इसको हम कपड़े को पूरा खोल करके इस तरीके से बराबर मिला लेंगे। ये हमारा सीधा है और ये हमारा उल्टा है। ये सब देख करके इस तरीके से हमने ये बराबर मिलाया है। ये हमारा सेंटर बना, बंद साइड है ये। सबसे पहले हम बैक पल्ला उठाएंगे। बैक पल्ले को बैक पल्ले का सेंटर बैक पल्ले का सेंटर और इस कपड़े का सेंटर मिला करके इस तरीके से बराबर रख लेंगे। ये हमने बैक पल्ला बिछा दिया है सेंटर मिला करके। ये दोनों सेंटर हमने मिलाया है इस तरीके से। अब हम कटिंग कर लेंगे साइड से आधा आधा इंच छोड़ते हुए, जैसे हमने अस्तर बिछाया था उसी तरीके से कपड़े को भी बिछा लेंगे। और ये जैसे हमने इधर से बैक पल्ला काटा है, अब ये अब कपड़े को हम खुली साइड अपनी तरफ कर लेंगे। ये अपनी साइड हमने कर लिया है, पलट लिया है।
अब हम फ्रंट पल्ले का अस्तर उठाएंगे, इस तरीके से बराबर से बिछा लेंगे। इस तरीके से बिछा लिया है हमने, ये बराबर मिला करके हमने। ये खुली साइड है अपनी साइड दोनों के। और अब हम BELT इसके ऊपर इस तरीके से रखेंगे बराबर मिला करके। ये हमने BELT रख ली है। अब हम गले की साइड से कटिंग करेंगे, पूरा आधा आधा इंच छोड़ते हुए इस तरीके से। ये हमारी ब्लाउज़ की कटिंग हो गई, बेल्ट वाले ब्लाउज है ये हमारा, कंप्लीट हो गई कटिंग।
आपको हमारी ये वीडियो कैसे लगी हमें कमेंट करना ना भूलिएगा। प्लीज़ हमें सब्सक्राइब, शेयर और लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you, bye bye.